Hello friends, welcome back to PG classes making way through shortcuts. तो दोस्तों काफ़ी महीनों बाद आपसे मिलना हो रहा है। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ वीडियोस MCQs की कौन सी हिस्ट्री ऑफ इंडिया की, ठीक है, जिसमें हम पढ़ेंगे स्टार्ट में Modernhistory, उसमें एडवेंट ऑफ यूरोपियन जो है उसमें The Portuguese and The Dutch वाले जो MCQs हैं वो दो टॉपिक्स के MCQs आपको आज मिल जाएंगे, ठीक है। काफ़ी सोर्सेज से आप लोग पढ़ तो रहे हैं, लेकिन अगर आपको MCQs उसके साथ साथ मिल जाएंगे तो एटलीस्ट आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी थोड़ी सी, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं MCQs पार्ट। तो पहला MCQ क्या है, who were the first to start a joint stock company to trade with India, ठीक है। इनमें से कौन ऐसे थे जिन्होंने फर्स्ट स्टार्ट किया, स्टार्ट किया joint stock company to trade with India, ठीक है। कौन ऐसे थे, वो थे डच, ठीक है। इनकी जो कंपनी थी वो थी वेरी, वेरी, वेरिन, वेरिंज ऑस्ट्रिंडिच कंपनी, ठीक है, VOC भी उसे कहते थे। और वो एक वर्ल्ड की पहली फॉर्मली लिस्टेड कंपनी थी, मतलब कि पहली ऐसी कंपनी थी जिसके अपने स्टॉक्स थे, ठीक है। तो कौन था इंडिया के साथ पहली कंपनी ट्रेड के लिए, वो थी डच, ठीक है, VOC उसे कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट MCQ है, the first factory by the Dutch was established at which of, which among the following places, ठीक है। पहली फैक्ट्री जो थी डच ने कहाँ पे एस्टेब्लिश की थी, तो वो की थी मसौलीपट्टनम में। यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, मसौलीपट्टनम में की थी। कब की थी, 1602 में की थी, ठीक है। नेक्स्ट MCQ है, नेक्स्ट हमें थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसका, ठीक है। The Dutch East India Company also known as Verenigde Oostindische Company या VOC जिसे कहते थे, कब एस्टेब्लिश हुई थी, वो 1602 में हुई थी। और ये वर्ल्ड की first formally listed public company थी और इसका परमानेंट ट्रेडिंग पोस्ट कहाँ पे था, इंडोनेशिया में था। उसके बाद आता है डच ने पहली फैक्ट्री अपनी कहाँ ओपन की, मसौलीपट्टनम में की, ठीक है। कब की, 1605 में की, ठीक है। और they established Fort William in Cochin after defeating the Portuguese. The main centre जो था इनका वो था पुलिकत, कब तक, 1690 तक, उसके बाद नागापट्टनम, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे किसके, डच ईस्ट इंडिया कंपनी के, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं MCQs की तरफ। नेक्स्ट क्या है, for which of the following commodities the Dutch wanted to barter cotton piece goods in the Indonesian archipelago. अब ये क्या है कि बार्टर सिस्टम क्या होता है, बार्टर सिस्टम मतलब पहले पहले जो ट्रेड होता था वो किस तरह से होता था, वो होता था बार्टर सिस्टम, मतलब उसमें करेंसी कोई नहीं होती थी, करेंसी एक्सचेंज नहीं होता था। उसमें हम क्या करते थे, जैसे सपोज हमारे पास दो चीज़ें, एक बंदे के पास गेहूं थे और एक बंदे के पास राइस थे, तो वो क्या करता था कि जिसको राइस की ज़रूरत थी तो वो उसको राइस दे देता था, जिसको गेहूँ की ज़रूरत थी तो गेहूँ वाला उसको गेहूँ दे देता था, ठीक है। तो मतलब अगर उसने एक किलो राइस दिए तो दूसरा उसको एक किलो गेहूँ देगा, मतलब वो एस्टिमेट कर लेते थे कॉस्ट की इतनी कॉस्ट इसकी हो सकती है, तो चीज़ के बदले चीज़ देना उसको बोलते थे बार्टर सिस्टम। तो कॉटन पीस की जगह क्या होता था, पेपर एंड स्पाइसेस, ठीक है। क्या होता था, पेपर एंड स्पाइसेस, याद रखना। नेक्स्ट आता है हमारा MCQ, in which year first fleet of Dutch reached in India, ठीक है। फर्स्ट फ्लीट मतलब पहला गुच्छा कह सकते हो, पहला झुंड डच का जो था वो इंडिया में कब आया था, ठीक है, वो आया था 1595 में। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके। नेक्स्ट है आपका MCQ अगला, at which of the following places were the first ever European township constructed in India. पहला first ever European township constructed in India कहाँ पे हुआ था, कोची में हुआ था, मोस्ट इंपॉर्टेंट।
नेक्स्ट है आपका Goa was captured by Albuquerque, ठीक है, from ruler of which among the which of the which among the following state, ठीक है, किसके रूलर से गोवा को कैप्चर किया गया था, किसने किया था, ये सेकंड गवर्नर था किसका, पोर्तुगीज का। कब बना था, 1509 में बना था ये गवर्नर, ठीक है, तो उसने कैप्चर किया था गोवा को। कब किया था, 1510 में गोवा को कैप्चर किया गया था। किससे किया गया था, बीजापुर रूलर से, ठीक है, किससे, बीजापुर रूलर से कैप्चर किया था। नेक्स्ट है In which year the Cape of Good Hope was discovered by Portuguese navigator Bartholomew Das Dias, ठीक है, किस साल में Cape, Cape of Good Hope जो है वो डिस्कवर किया था किसने, पोर्तुगीज नेविगेटर ने, जिसका नाम था बार्थोलोम्यू दास। ऐसे भी आपको पूछ सकते हैं ये वाला क्वेश्चन कि केप ऑफ गुड होप किसने डिस्कवर किया था, उसका क्या नाम था और कब किया था, वो किया था 1487 में, ठीक है। नेक्स्ट है real foundation of Portuguese power in India was, ठीक है, रियल फाउंडेशन मतलब रियल फाउंडेशन किसने रखी थी पोर्तुगीज की, वैसे तो इसका पहला जो गवर्नर था वो कौन था, फ्रांसिस्को, सॉरी पहला गवर्नर जो था इसका वो कौन था, फ्रांसिस्को डी अल्मीडिया जो था इसका पहला गवर्नर था, ठीक है, और अल्फोंसो डी अल्बैक्वर जो था इसका दूसरा गवर्नर था। जो सही फाउंडेशन थी, रियल फाउंडेशन थी, वो किसने रखी थी, वो रखी थी अल्बैक्वर ने, ठीक है, अल्बैक्वर ने। नेक्स्ट है Vasco da Gama discovered the sea route to India in which of the following year, किस ईयर में वास्को डी गामा ने सी रूट डिस्कवर किया था, तो किया था 1498 में। नेक्स्ट आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पोर्तुगीज के रिलेटेड पढ़ लेते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्या है, Vasco da Gama reached Calicut, सबसे पहले कहाँ पे आए थे, कैलिकट में, किस डेट को, seventeen May 1498। At that time Calicut was ruled by Zamorin king, ठीक है, आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है, ज़ैमोरियन किंग, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, इन 1500 एक और पोर्तुगीज का बंदा आया था इंडिया में, जिसका क्या नाम था, जिसका नाम था पेड्रो एल्वेरिस कैब्रल, ठीक है, पेड्रो एल्वेरिस कैब्रल उसका नाम था। और उसने जब वो आ रहा था तो उसने अपने वे में, अपने रास्ते में क्या डिस्कवर किया था, आते आते ब्राज़ील को डिस्कवर किया था। पूछ सकते हैं आपको ब्राज़ील को किसने डिस्कवर किया था, तो किया था पेड्रो एल्वेरिस कैब्रल ने, ठीक है। उसके बाद क्या था, द फर्स्ट पोर्तुगीज फैक्ट्री जो थी वो कहाँ पे एस्टेब्लिश हुई थी और कब एस्टेब्लिश हुई थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहाँ पे हुई थी, कैलिकट में हुई थी और कब हुई थी, 1500 में हुई थी। और देयर फर्स्ट फोर्ट, फोर्ट कहाँ पे पहला बना था, कोचिन में बना था और 1503 में बना था। इसमें हमेशा कंफ्यूजन होती है, बच्चे भूल जाते हैं कि फर्स्ट पोर्तुगीज फैक्ट्री और फोर्ट में, फैक्ट्री को कोचिन लिख देते हैं और फोर्ट को कैलिकट, कैलिकट लिख देते हैं। लेकिन सबसे पहले क्या है, कैलिकट, जहाँ पे फैक्ट्री एस्टेब्लिश हुई थी 1500 में, उसके बाद फोर्ट एस्टेब्लिश हुआ था कोचिन में, कहाँ, 1503 में, ठीक है। और ये जो बंदा आया था इनका पेड्रो एल्वेरिस कैब्रल, ठीक है, इसकी वॉर हुई थी किसके साथ, अरब्स के साथ, उसको बोला जाता है बैटल ऑफ कैलिकट।
नेक्स्ट है फर्स्ट गवर्नर जो है पोर्तुगीज का, वो कौन था? फ्रांसिस्को अल्मीडिया था। 1505 में वो बना था और एक ब्लू वाटर पॉलिसी थी जो कि एट्रीब्यूट की जाती है, जो कि जोड़ी जाती है किसके साथ? अल्मीडिया के साथ। क्यों? क्योंकि जैसे ही ये गवर्नर बना तो ये कहता था कि जिसके पास पानी आ गया, जिसके पास समुद्र का एरिया आ गया, उसके पास पूरा यूनिवर्स आ गया। ठीक है, इसका कहना क्या था? जिसके पास समुद्र का एरिया आ गया उसके पास पूरा यूनिवर्स आ गया। तो ये कह, इसका कहने का ये मतलब था कि समुद्र में हम लोग जो है हमारा हम, हमारा जो नेशन है, हमारा जो पावर है वो सबसे ज़्यादा होनी चाहिए। तो यही आपकी एक ब्लू वाटर पॉलिसी थी। अगर ब्लू वाटर पॉलिसी का कभी भी नाम आया तो वो किसके साथ जोड़ा जाएगा? फ्रांसिस्को अल्मीडिया के साथ जोड़ा जाएगा। तो नेक्स्ट एमसीक्यू यही है कि which Portuguese viceroy followed the blue water policy, तो किसने किया? अभी मैंने बताया था फ्रांसिस्को डी अल्मीडिया ने किया था, जो कि फर्स्ट था इसका पोर्तुगीज का। नेक्स्ट आते हैं which one of the following factories in Bengal as established by Portuguese. Bengal में कौन सी ऐसी फैक्ट्री थी पहली जो एस्टेब्लिश की थी पोर्तुगीज ने? वो क्या थी? हुगली। ठीक है, क्या थी? हुगली। नेक्स्ट है who was the first Portuguese viceroy in India. तो फर्स्ट क्या था आपको पता है, फ्रांसिस्को डी अल्मीडिया। सेकंड पूछा जाए तो अल्बैक्वेर, जो कि 1509 में बना था और ये बना था पहला 1505 में। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं, where in India did the Portuguese built their first fortress. अब मैंने बताया कि फर्स्ट फैक्ट्री कहाँ थी? फर्स्ट फैक्ट्री कैलिकट में थी और फर्स्ट फोर्ट कहाँ पे था? कोचिन में था। कहाँ पे, कितने डेट क्या थी उसकी? 1503। और फर्स्ट फैक्ट्री कैलिकट में थी, डेट क्या थी? 1500। ठीक है, नेक्स्ट है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और। ठीक है, सेकंड गवर्नर कौन था? अल्फांसो डी अल्बैक्वर 1509 में बना था। उसने 1510 में गोवा को कैप्चर किया था, किससे? बीजापुर रूलर से। ठीक है, और इसी को कहा जाता है real founder of Portuguese colonial empire. ठीक है, और यही था first to abolish the practice of sati. Next एक और बंदा था नीनो दा कुन्हा। ठीक है, नाम इनके अजीब से होते हैं। नीनो दा कुन्हा जो था उसने पोर्तुगीज की कैपिटल जो थी इंडिया से कोचिन से कहाँ पे ट्रांसफ़र की थी? गोवा में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि किस बंदे ने, मतलब किसने ट्रांसफ़र की थी या फिर कब की थी या फिर कोचिन से कहाँ पे ट्रांसफ़र हुई थी। यहाँ से तीन क्वेश्चन बन सकते हैं। तो नीनो दा कुन्हा आप कह सकते हो इसको, इसको कहाँ से ट्रांसफ़र हुई थी? कोचिन से गोवा में ट्रांसफ़र हुई थी। कब हुई थी? 1513 में हुई थी। 1513 में नहीं, सॉरी 1530 में। ठीक है, और इसी ने एक्वायर किया था ड्यू किसमें? 1535 में और दमन 1559 में। ठीक है, और पोर्तुगीज लॉस्ट हुगली 1632 में इन्होंने हुगली लॉस किया था during the reign of Shahjahan. ठीक है, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने उतना ही लिखा है जितना आपको इंपॉर्टेंट है, जहां से एमसीक्यू बन सकता है, क्योंकि टाइम तो है नहीं इस वक्त। ठीक है, जितना है उतना ही पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है आपका, अब ये कुछ आईएएस लेवल के क्वेश्चन है। ठीक है, तो हम लोग फिर भी इसको देख लेते हैं। क्वेश्चन क्या है? Which of the following statement is are are correct about the Portuguese in India. Vasco da Gama landed on the Kerala in 1498। हाँ, वास्को दा गामा आया था कहाँ पे? 1498 पे ही आया था। ठीक है, Portuguese built their first fort, first fort Cochin में बनाया था उन्होंने 1503 में, बिल्कुल सही है। Goa was captured in 1520, Goa capture तो किया गया था लेकिन कब? 1510 में, जब दूसरा गवर्नर जो था वाइसरॉय कह सकते हैं अल्बुकर्क, जब वो बना था 1509 में, उसने 1510 में कैप्चर किया था क्या? गोवा। तो 1520 वाला आंसर गलत है। नेक्स्ट है Goa became the centre of Portuguese state in India, ठीक है, हाँ तो ये भी सही है कि गोवा जो था वो मेन सेंटर बना था पोर्तुगीज का इंडिया में, ठीक है। तो फर्स्ट, सेकंड और डी पार्ट जो है इसका वो सही आंसर है। नेक्स्ट है consider the following statement and choose the correct option. The first Portuguese governor of India, uh, Indian, uh, possession was Francisco. हाँ, पहला फ्रांसिस्को डी अल्मीडिया था। सेकंड था Cochin was the first Portuguese capital in India and later it was replaced by Goa. बिल्कुल, ये किसने किया था? नीनो दा कुन्हा ने किया था, जो कि ये कब किया था? 1530 में किया था, ठीक है। और थर्ड क्या है? The Portuguese East India Company established their first factory at Calicut. बिल्कुल सही, फर्स्ट फैक्ट्री कैलिकट में हुई थी, फर्स्ट फोर्ट जो हुआ था वो कोचिन में हुआ था। तो 1 2 3 तीनों ही इसके सही होंगे। नेक्स्ट चलते हैं आगे। नेक्स्ट है governor Nino da Cunha moved Portuguese capital from Cochin to Goa. बिल्कुल सही, 1530 में इसने किया था। Portuguese was the last to leave from India. 1961 में ये लीव किए थे इंडिया से, जब इंडियन आर्मी ने ऑपरेशन चलाया था, ऑपरेशन विजय, ठीक है, तब ये लीव किए थे। ये सबसे पहले थे आने वाले और सबसे लास्ट में ये लोग गए थे। नेक्स्ट आता है the Dutch founded their first factory at Surat. First factory कहाँ पे हुई थी? फर्स्ट फैक्ट्री सूरत में नहीं हुई थी, हमें पता है मसूलीपट्टनम में हुई थी। अब फोर्थ वाला हमने पढ़ा नहीं है, ये आगे आएगा, ठीक है, तो इसको अभी छोड़ो। अभी तक फिलहाल क्या है, 1 और 2 हमारे सही है, ठीक है, तो 1 और 2 जो है वो हमारे सही है। अभी फोर्थ हमने पढ़ा नहीं है तो इसीलिए हम इसको कंसिडर नहीं कर रहे। इसी हिसाब से जितना हमने पढ़ा है उस हिसाब से 1 और 4 क्या है इसका करेक्ट आंसर, 1 और 2 इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और पोर्तुगीज के बारे में, ठीक है। Portuguese lost their final colonial outpost of Goa when the Indian army launched the military operation called Vijay, ठीक है। ये विजय आपको याद रखना है, मिलिट्री ऑपरेशन जब इंडिया, इंडियन आर्मी ने लॉन्च किया था 1961 में, तब इनको निकाला गया था, तब ये गए थे। उसके बाद है Portuguese introduced maize, tobacco, chilli, potato, pineapple, papaya, ये सब कल्टिवेशन इन्होंने इंट्रोड्यूस की थी इंडिया में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, they also introduced the first printing press in India, Goa में की थी 1556 में फर्स्ट प्रिंटिंग प्रेस। तो ये भी चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ें भी याद रखना, इसमें से एमसीक्यू से पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो इतना ही है हमारा, यही हमारे एमसीक्यूज हैं पोर्तुगीज और डच के। तो जितने भी एमसीक्यूज बन सकते थे, जितने भी इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, वो मैंने यहाँ पे कवर किए हैं। और मतलब टाइम आपके पास कम है, सिलेबस आपका आई ए एस प्री का सिलेबस है और टाइम कम है, तो इसीलिए साथ साथ एमसीक्यूज करोगे तो आपके लिए ही अच्छा होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, थैंक यू.